आपको दस हजार रुपए यहाँ पे आते रहेंगे और आप अपने मंथली एक्सपेंसेस जो है उसको कवर कर सकते हो। इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों हम यहाँ पे देख रहे हैं कि आपका जो बैलेंस है तीस लाख रुपए का वो कम हुआ ही नहीं है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे SWP calculator यानी कि systematic withdrawal plan. तो दोस्तों SWP एक तरीका होता है किसी भी अच्छे mutual fund में निवेश करने का। तो समझो अगर आपके पास एक लमसम इन्वेस्टमेंट अमाउंट है, आप उस लमसम इन्वेस्टमेंट अमाउंट को एक अच्छे mutual fund में निवेश करते हो और एक विड्रॉवल लिमिट सेट करते हो दोस्तों, यानी कि आपको हर महीने उतना जो अमाउंट है वो मिलते रहना चाहिए। दोस्तों आप एक विड्रॉवल अमाउंट सेट कर सकते हो या फिर विड्रॉवल परसेंटेज सेट कर सकते हो, यानी कि उतना परसेंटेज ऑफ अमाउंट आपको मिलते जाएगा हर महीने। तो दोस्तों क्योंकि आपका जो लमसम इन्वेस्टमेंट अमाउंट है उसमें से आपको थोड़ा portion as a withdrawal amount मिलते जाएगा हर महीने, इसी चीज को हम कहते हैं systematic withdrawal plan. तो दोस्तों यही चीज हम देखेंगे आज की इस वीडियो में एक्सेल कैलकुलेटर की मदद से। हम एग्जाम्पल्स को भी देखेंगे कि आपका SWP का कैलकुलेटर कैसे काम करता है। दोस्तों इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट चीज हम देखेंगे कि ये SWP calculator आपका inflation इसको कैसे बीट कर सकता है। तो दोस्तों inflation का मतलब यह है कि चीजों की जो वैल्यू है, चीजों की जो महंगाई है वो टाइम के साथ बढ़ती रहती है, यानी कि जो कल को दस रुपए की चीज थी वो आज को पंद्रह रुपए की मिलती है। तो दोस्तों इसी चीज को हम कहते हैं inflation, और ये कभी भी बंद नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि टाइम के साथ ये चीजों की वैल्यू जो है वो बढ़ती जाएगी, महंगाई बढ़ती जाएगी। तो कैसे आप SWP को यूज करके inflation को भी बीट कर सकते हो। एक पॉपुलर रूल है दोस्तों जिसे हम कहते हैं फोर परसेंट रूल, जिसका मतलब यह है कि जो भी आप इन्वेस्टमेंट अमाउंट इन्वेस्ट करते हो अच्छे mutual fund में, उसका से फोर परसेंट ऑफ अमाउंट आप उसमें से विड्रॉ करोगे हर साल, और इसके हिसाब से आपका जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट वैल्यू है वो भी दोस्तों कम नहीं होगा, और आपको विड्रॉवल के हिसाब से हर महीने आपका जो मंथली एक्सपेंसेस है वो भी आप अचीव कर पाओगे। तो दोस्तों ये भी चीज हम देखेंगे हमारे एक्सेल कैलकुलेटर एग्जांपल्स में। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको समझ में आए कि SWP calculator कैसे काम कर सकता है और कैसे आप inflation को बीट कर सकते हो इस कैलकुलेटर को यूज करके। तो चलिए बढ़ते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो दोस्तों ये SWP calculator है एक्सेल में जो कि हम यूज करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आपका मंथ्स का लेबल है, तो हम एक साल का एग्जांपल लेंगे दोस्तों। आप इसको एक्सटेंड करना चाहते हो तो एक्सटेंड कर सकते हो तीन साल या फिर पांच साल तक के लिए। यहाँ पे आपका नेव यानी कि net asset value of a mutual fund, ये वैल्यूज आएंगे। यहाँ पे आपका कितना विड्रॉवल करना चाहते हो आप दोस्तों हर महीने, उसके हिसाब से हम विड्रॉवल डालेंगे। उसके बाद आपका बैलेंस कितना होता है वो चीज यहाँ पे आएगा। नंबर ऑफ यूनिट्स दोस्तों यहाँ पे आएंगे mutual funds के। आपका इनिशियल अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट यहाँ पे आएगा, विड्रॉवल अमाउंट यहाँ पे और एक्सपेक्टेड रिटर्न्स यहाँ पे। तो दोस्तों क्विकली हम एक एग्जांपल लेते हैं। अमाउंट समझो अगर आपके पास एक लाख बीस हजार रुपए का है तो दोस्तों ये हम अमाउंट में एंटर करेंगे और दोस्तों विड्रॉवल आप करना चाहते हो दस हज़ार रुपये का, तो दोस्तों इसका मतलब ये है कि हर महीने आप दस हज़ार रुपये का विड्रॉवल करोगे। अगर आपने एक लाख बीस हज़ार रुपये एज अ इन्वेस्टमेंट किया है किसी अच्छे mutual fund में, तो आप systematic withdrawal plan के हिसाब से दस हज़ार रुपये का विड्रॉवल करोगे। एक्सपेक्टेड रिटर्न्स दोस्तों हम दस परसेंट का यहाँ पे कंसिडर करेंगे। हम ये अज्यूम करेंगे कि हम जो mutual fund में निवेश कर रहे हैं वो हमें कम से कम दस परसेंट का एनुअल रिटर्न्स देगा दोस्तों। तो दोस्तों इसके हिसाब से यहाँ पे थोड़ी सी वैल्यूज हैं वो हमें डालनी होंगी। यहाँ पे जो नेव है यानी कि नेट एसेट वैल्यू है, इनिशियल नेव जो है दोस्तों हम सौ रुपए का कंसिडर करते हैं यहाँ पे सिंप्लिसिटी के लिए। ये नेव डिपेंड करता है कि आप कौन सा mutual fund में निवेश कर रहे हो। इसके बाद जो विड्रॉवल होगा दोस्तों, जब हम निवेश कर रहे हैं तो उस समय जीरो होगा। हमारा जो विड्रॉवल है वो पहले महीने से शुरू होगा, यानी कि एक महीने होने के बाद हमारा जो विड्रॉवल है वो काम करेगा दोस्तों। तो यहाँ पे आपका जो बैलेंस है वो स्टार्टिंग में एक लाख बीस हजार रुपए का है। तो यहाँ पे हमने एक लाख बीस हजार रुपए का निवेश किया है, तो इस सेल को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। और फिर दोस्तों हमारा जो यूनिट्स है उसका कैलकुलेशन जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियोस में भी बताया है, नंबर ऑफ यूनिट्स है दोस्तों वो आपका बैलेंस होगा डिवाइडेड बाय हम नेव करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे पास बैलेंस भी है और ये जो नेव का वैल्यू है वो भी है। तो यहाँ पे हम फॉर्मूला डालते हैं, यहाँ पे बैलेंस डिवाइडेड बाय नेव यानी कि नेट एसेट वैल्यू। तो दोस्तों हमें 1200 यूनिट्स जो है वो एलोकेट होते हैं। तो जब हम एक लाख बीस हजार रुपए का निवेश करेंगे और नेव जो है सौ रुपए का है, यानी कि हमें एक हजार दो सौ के यूनिट्स मिलेंगे दोस्तों उस mutual fund के लिए। अब दोस्तों ये हमारा इनिशियल इन्वेस्टमेंट हो गया एक लाख बीस हजार रुपए का। अब अगले महीने क्या होगा दोस्तों, क्योंकि हमने एक्सपेक्टेड रिटर्न्स जो है वो दस परसेंट का पकड़ा है। अब दोस्तों ये जो नेव का वैल्यू है वो हमें दस परसेंट के हिसाब से इंक्रीज करना पड़ेगा, क्योंकि हम जो एक्सपेक्टेड रिटर्न्स है उसको अज्यूम किया है हमने दस परसेंट का। तो दोस्तों इसका जो फॉर्मूला है वो कुछ इस प्रकार से है कि हमें मंथली एक्सपेक्टेड रिटर्न्स निकालना होगा। हमारे पास ईयरली एक्सपेक्टेड रिटर्न्स है तो उस चीज को हम डिवाइड बाय ट्वेल्व करेंगे मंथली रिटर्न्स पाने के लिए। उसके बाद हम उस चीज को मल्टीप्लाई करेंगे प्रीवियस नेव के साथ जो कि सौ रुपए का है, और फिर डिवाइड करेंगे हंड्रेड से, और फिर दोस्तों प्रीवियस नेव हमको ऐड करना होगा उस वैल्यू में। तो दोस्तों क्विकली मैं यहाँ पे फॉर्मूला लगा देता हूँ। यहाँ पे हम एक्सपेक्टेड रिटर्न्स को लेंगे, लेकिन ये साल का रिटर्न है तो हमें इसको महीने के रिटर्न्स में कन्वर्ट करना होगा। तो डिवाइड बाय ट्वेल्व करेंगे ताकि हमें एक महीने का रिटर्न मिले, और फिर दोस्तों मल्टीप्लाई करेंगे इस नेव से जो कि सौ रुपए का है, और डिवाइड करेंगे हंड्रेड से, और फिर प्लस करेंगे हम वापस से इस नेव को। तो दोस्तों हमें जो वैल्यू मिलेगी वो हंड्रेड पॉइंट एटी थ्री रुपीज़ का जो नेव है वो होता है। तो दोस्तों ये सिंप्लिसिटी के लिए मैं यहाँ पे अगर बारह परसेंट का एक्सपेक्टेड रिटर्न डाल दूं, इसका मतलब आपको एक परसेंट का मंथली रिटर्न मिलेगा। तो एक परसेंट के हिसाब से सौ रुपये पे एक परसेंट होता है एक रुपए का, यानी कि एक सौ एक रुपये हो जाएगा अगले महीने के लिए नेव। तो और दोस्तों हमें इसको एक्सटेंड करना होगा बारह महीने के लिए, तो यहाँ पे बारह महीनों तक के लिए आपका जो नेव का वैल्यूज है वो अपडेट हो गया है। यहाँ पे हम इसको दस परसेंट कर देते हैं वापस से। तो दोस्तों इस हिसाब से आपके नेव के वैल्यूज जो हैं वो कैलकुलेट होंगे। अब दोस्तों आप पहले महीने से आपका विड्रॉवल शुरू होगा, तो यहाँ पे हम ये वाला जो अमाउंट है वो डाल देते हैं। तो यहाँ पे मैं इस सेल का रेफरेंस दे देता हूँ।
और ये बारह महीनों के लिए आपका जो विड्रॉवल है वो कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि एक से लेके बारह, यानी कि एक लाख बीस हजार रुपए आप पूरा विड्रॉ कर लोगे। तो दोस्तों बैलेंस कैलकुलेट करने के लिए एक अलग फॉर्मूला है यहाँ पे कि जो नंबर ऑफ यूनिट्स हैं जो आपको मिले थे, यानी कि ये बारह सौ यूनिट्स हैं, उस चीज़ को हमें लेना होगा और फिर मल्टीप्लाई करेंगे हम लेटेस्ट नेव से, यानी कि ये जो लेटेस्ट नेव है हमें इस चीज़ से मल्टीप्लाई करना होगा, तो हमें ऊपर का प्रॉफिट भी दोस्तों वो ऐड हो जाएगा हमारे बैलेंस में। लेकिन उसके बाद क्योंकि आपका विड्रॉवल हो रहा है दस हज़ार रुपये का, तो वो हम माइनस करेंगे आपका विड्रॉवल यहाँ पे, जैसे कि आपको दिख रहा है इस फॉर्मूला में। तो दोस्तों ये फॉर्मूला हम यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं। यहाँ पे हम इस यूनिट्स को लेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे हमारा जो लेटेस्ट नेव है उस चीज को और फिर माइनस करेंगे हमारा विड्रॉवल। तो दोस्तों इस हिसाब से आपका एक लाख ग्यारह हजार रुपए का जो बैलेंस है वो बच जाता है दस हजार रुपए का विड्रॉवल के बाद। और फिर दोस्तों हमें जो बचे हुए यूनिट्स हैं उसको कैलकुलेट करने होंगे। तो यूनिट्स का फॉर्मूला तो आपको मैंने पहले ही बता दिया है कि जो बैलेंस है उस चीज को हम लेंगे और डिवाइड करेंगे नेव से। तो दोस्तों हमारे पास ये बैलेंस है और ये नेव का वैल्यू भी है, तो यहाँ पे हम ये जो बैलेंस है उस चीज को लेंगे, डिवाइड करेंगे जो लेटेस्ट नेव है उससे। तो दोस्तों यहाँ पे आपका 1200 था पहले नंबर ऑफ यूनिट्स, लेकिन क्योंकि आपने थोड़ा सा अमाउंट जो है वो विड्रॉ किया तो आपके यूनिट्स जो हैं उतने बेच दिए गए हैं, तो यहाँ पे 1100 के यूनिट्स बचे हैं यहाँ पे। अब दोस्तों हमें सिंपली सिर्फ इस सेल का जो फॉर्मूला है वो एक्सटेंड करना होगा यहाँ पे और ये यूनिट्स को भी एक्सटेंड करना होगा यहाँ पे। दोस्तों अब तक तो आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई, तो एक लाइक तो बनता ही है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल FinCalC TV को। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आगे आने वाले ऐसे वीडियोस आप देख सकें। दोस्तों लेटेस्ट पर्सनल फाइनेंस अपडेट्स पाने के लिए आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। इस टेलीग्राम ग्रुप में हम लेटेस्ट पर्सनल फाइनेंस अपडेट्स के बारे में डिस्कस करते रहते हैं। तो दोस्तों इस ग्रुप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो आपका पूरा विड्रॉवल भी कंप्लीट हो गया। यहाँ पे अगले एक साल के लिए आपको हर महीने दस हजार रुपए मिले हैं और बारह महीनों में आपका टोटल हो जाता है एक लाख बीस हजार रुपए। और दोस्तों यहाँ पे आपका बैलेंस अभी भी बचा हुआ है जो कि है six thousand nine hundred and nine point eighty nine rupees का। तो दोस्तों ये बैलेंस इसलिए बचा है क्योंकि आपने एक लाख बीस हजार रुपए स्टार्टिंग के महीने में ही डाले थे और इन महीनों में आपका जो वैल्यू है वो इंक्रीज हुई है। जो आपने यूनिट्स खरीदे थे mutual funds के, वो यूनिट्स के जो ये नेव के वैल्यू है वो इंक्रीज हुए हैं और इसी के वजह से ये आपका बैलेंस लास्ट में बचता है जो कि आपका टोटल प्रॉफिट होता है। दोस्तों अगर इसी सेम चीज को अगर हम SIP से कंपेयर करें, यहाँ पे हमारे पास SIP का कैलकुलेटर भी है जो कि मैंने आपको अलग वीडियो में समझाया हुआ है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है ऑलरेडी। दोस्तों यहाँ पे अगर आप अमाउंट यानी कि दस हजार रुपए का आप विड्रॉवल अमाउंट करते हो तो अगर आपके पास एक लाख बीस हजार रुपए ऑलरेडी है और आप SIP के जरिए हर महीने दस हज़ार रुपये डालते हो किसी अच्छे mutual fund में, तो यहाँ पे दस हज़ार रुपये का अमाउंट आपने डाला और एक्सपेक्टेड रिटर्न्स आप डालते हो दस परसेंट का, तो दोस्तों यहाँ पे आपका जो रिटर्न्स है वो होता है six thousand seven hundred and two rupees का आपका प्रॉफिट मिलता है यहाँ पे, यानी कि एक लाख बीस हजार रुपए का जो आपने टोटल डिपॉजिट किया है वो आपको यहाँ पे दिखेगा और उसके ऊपर आपको six thousand seven hundred and two rupees का प्रॉफिट मिला है इस दस परसेंट के एनुअल एक्सपेक्टेड रिटर्न्स के हिसाब से, और इसके हिसाब से आपका टोटल इतना हो जाता है। लेकिन दोस्तों इससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा रिटर्न्स आपको यहाँ पे SWP में मिला है जो कि है six thousand nine hundred nine point eighty nine rupees. ये दोस्तों क्योंकि आपने ये पूरा लमसम अमाउंट यानी कि एक लाख बीस हजार रुपए आपके पास जो थे वो आपने ऑलरेडी एक ही समय डाल दिया है, तो इसी की वजह से आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा रिटर्न्स मिला है। दोस्तों एक डिस्क्लेमर यहाँ पे ये है कि एक साथ जब आप लमसम इन्वेस्टमेंट करते हो किसी अच्छे mutual fund में, तो दोस्तों अगर आप ये सोचते हो कि एक साल में उसका पॉजिटिव रिटर्न्स ही आएगा, तो दोस्तों ऐसी बात नहीं होती है। कभी-कभी आपका ये जो एक्सपेक्टेड रिटर्न्स है ये कभी-कभी नेगेटिव में चला जाता है, तो आपका जो बैलेंस है वो नेगेटिव में भी जा सकता है। तो दोस्तों इसी के वजह से यही रिकमेंड किया जाता है कि आप कम से कम तीन साल या फिर पांच साल तक के लिए उसमें निवेश करके रखें ताकि आपको अच्छे खासे रिटर्न्स मिले, क्योंकि दोस्तों कोई भी मार्केट को प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। और दोस्तों ये जो हमने एक्सपेक्टेड रिटर्न्स लिया है ये हमने अज्यूम किया है कि मार्केट हमें अच्छे रिटर्न्स ही देगा। जैसे कि मैंने आपको बताया है एक और वीडियो में जिसमें मैंने आपको best mutual funds to invest in 2022 बताए हैं, तो दोस्तों आप वो वाला भी वीडियो देख सकते हो जिसके रिटर्न्स आपको अच्छे खासे मिले हैं पिछले एक साल या फिर पिछले तीन साल में। तो दोस्तों उसी के वजह से ये माना जाता है कि कम से कम तीन साल, पांच साल या फिर दस साल तक के लिए अगर आप निवेश करते हो किसी भी अच्छे mutual fund में तो आपको एवरेज रिटर्न जो है दस परसेंट या फिर बारह परसेंट तक का एनुअल एक्सपेक्टेड रिटर्न्स मिल सकता है। तो दोस्तों इस तरीके से ये जो SWP का कैलकुलेटर है ये काम करेगा। आपको अपना अमाउंट डालना है, आपका विड्रॉवल अमाउंट डालना है, आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न्स डालना है। ये सिर्फ तीन चीजें डाल के आपको ये चेक करना है कि आपको एक साल में कितना आपका विड्रॉवल अमाउंट तो अपने आप आएगा ही और कितना बैलेंस आपका लास्ट में बचेगा, जो कि आप कंसिडर कर सकते हो उसको एज अ प्रॉफिट। अब दोस्तों सिर्फ एक साल तक के लिए ही नहीं, आप इस एक्सेल फाइल में इस चीज को एक्सटेंड करके ये भी चेक कर सकते हो कि बाकी के महीनों में भी आपका जो विड्रॉवल है और फिर प्रॉफिट है वो कैसे काम करेगा। अब दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट चीज पे हम आते हैं कि ये जो इन्फ्लेशन है ये कैसे काम करेगा, हम इसको कैसे बीट कर सकते हैं जब हम SWP calculator को यूज करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपका four percent rule for retirement या फिर इन्फ्लेशन। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है अगर आप इन्फ्लेशन को बीट करना चाहते हो या फिर अगर आप अपना जो रिटायरमेंट है उसको अच्छे से जीना चाहते हो। तो दोस्तों इस रूल के हिसाब से ये कहा जाता है कि withdraw only four percent of your lump sum investment every year, यानी कि आप जो भी लमसम इन्वेस्टमेंट करते हो उसमें से सिर्फ आपको चार परसेंट निकालना होगा हर साल ताकि आपका जो लमसम इन्वेस्टमेंट है वो बने रहे। दोस्तों ये चीज को हम प्रूव करते हैं हमारे SWP calculator के हिसाब से। तो दोस्तों समझो एक लाख बीस हजार रुपए का आपको यहाँ पे अमाउंट दिख रहा है, इसका चार परसेंट कितना होता है? अगर हम कैलकुलेटर ओपन करें, अगर एक लाख बीस हजार रुपए का हम चार परसेंट निकालें तो multiply by four divided by hundred, तो दोस्तों ये चार हज़ार आठ सौ रुपये होता है। अब आपको साल में सिर्फ चार हज़ार आठ सौ रुपये निकालने हैं, यानी कि महीने का जो विड्रॉवल अमाउंट हुआ वो कितना हुआ, आपको इस चीज़ को डिवाइड बाय ट्वेल्व करना होगा। तो यहाँ पे आपको चार सौ रुपये का विड्रॉवल करना होगा दोस्तों। तो यहाँ पे अगर आप चार सौ रुपये का विड्रॉवल करते हो, यहाँ पे मैं विड्रॉवल में चार सौ रुपये डालता हूँ, एंटर पे क्लिक करोगे तो दोस्तों हर महीने आपको चार सौ रुपये मिलते जाएंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगर आप इंपॉर्टेंट चीज़ देखो, हमने एक लाख बीस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट किया था, उसके बाद अगर आप हर महीने बैलेंस देखोगे ये एक लाख बीस हजार रुपए के नीचे आया ही नहीं है कभी। बारहवें महीने में ये हो गया दोस्तों one lakh twenty seven thousand five thirty nine point thirty four rupees. तो दोस्तों इसी को ही हम कहते हैं फोर परसेंट रूल, जहां पे आपका जो बैलेंस है वो डिक्रीज हो ही नहीं रहा है और इसके हिसाब से आप इन्फ्लेशन को भी बीट कर पा रहे हो। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज ये रहेगी कि ये चार सौ रुपये तो बहुत ही कम अमाउंट है, तो आपको क्या करना होगा, आपको ये चेक करना होगा कि आपका मंथली एक्सपेंसेस कितना है। समझो अगर आपका दस हज़ार रुपये का मंथली एक्सपेंसेस है तो दोस्तों दस हज़ार रुपये के हिसाब से आपका ये मंथली एक्सपेंसेस हो गया, तो साल में कितना हो गया, हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व से, यानी कि एक लाख बीस हजार रुपए हो गए। अब दोस्तों हमें एक ऐसे फिगर पे पहुंचना होगा जिसका चार परसेंट एक लाख बीस हजार रुपए है, क्योंकि आपको साल में एक लाख बीस हजार रुपए निकालने हैं। तो दोस्तों उस चीज पे पहुंचने के लिए हम ये ईयरली एक्सपेंस को मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से और डिवाइड करेंगे हमारे चार परसेंट रूल यानी कि फोर परसेंट से। तो दोस्तों इक्वल टू पे क्लिक करेंगे, जैसे कि आप देख सकते हो थर्टी लाख रुपीस का हमें फिगर मिलता है। तो दोस्तों हम यहाँ पे क्या करेंगे कि हमारा जो अमाउंट है वो थर्टी लाख रुपीस का डालेंगे। तो समझो अगर आपने तीस लाख रुपए कैसे भी करके जमा कर लिए और आपका मंथली एक्सपेंसेस दस हज़ार रुपये है, तो आप विड्रॉवल में डालोगे दस हज़ार रुपये का विड्रॉवल और एंटर पे क्लिक करोगे। जैसे कि आप देख सकते हो आपको दस हज़ार रुपये यहाँ पे आते रहेंगे और आप अपने मंथली एक्सपेंसेस जो है उसको कवर कर सकते हो। इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों हम यहाँ पे देख रहे हैं कि आपका जो बैलेंस है तीस लाख रुपए का वो कम हुआ ही नहीं है। बारह महीने के बाद आपका ये बैलेंस हो गया है thirty one lakhs eighty eight thousand four eighty three point fifty two rupees. यहाँ पे आपका जो बैलेंस है वो इनफैक्ट इंक्रीज हुआ है दोस्तों, और आपके जो यूनिट्स है वो थोड़े से डिक्रीज हुए हैं दोस्तों थर्टी थाउजेंड से लेके twenty eight thousand eight sixty two point fifty five. लेकिन दोस्तों इसके हिसाब से आपका जो नेव के वैल्यूज हैं वो भी तो इंक्रीज हुए हैं। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों यही है कि आपका बैलेंस डिक्रीज ही नहीं हुआ है और इसी प्रकार से दोस्तों हम इन्फ्लेशन को बीट कर सकते हैं और अपने जो मंथली एक्सपेंसेस है उसको भी कवर कर सकते हैं हमारे SWP calculator को यूज करके। दोस्तों यहाँ पे अगर हम थोड़ा सा अनलकी हो जाते हैं और कुछ सालों के लिए हमारा जो एक्सपेक्टेड रिटर्न्स है वो हमें सिर्फ आठ परसेंट का मिलता है, तो समझो अगर मैंने यहाँ पे आठ परसेंट का एक्सपेक्टेड रिटर्न डाला, एंटर पे क्लिक करने के बाद जैसे कि आप देख सकते हो आपका बैलेंस वैसा का वैसा ही है। इवन दो आप दस हजार रुपए हर महीने निकाल रहे हो, लेकिन आपका बैलेंस जो है वो कम नहीं हो रहा है दोस्तों। यहाँ पे अगर हम एक्सपेक्टेड रिटर्न सिक्स परसेंट का भी रखें तो दोस्तों आपका फिर भी यहाँ पे बैलेंस कम नहीं हुआ है। Sixty one thousand six seventy seven rupees का फिर भी आपको प्रॉफिट मिला हुआ है, अपार्ट फ्रॉम जो आपका इनिशियल इन्वेस्टमेंट वैल्यू था। तो दोस्तों इसी चीज को हम कहते हैं फोर परसेंट रूल फॉर retirement, जो कि आपका जो इन्फ्लेशन है उसको बीट कर सकता है। बस दोस्तों हमें एक ऐसे फिगर पे पहुंचना होगा जिसका फोर परसेंट हम ईयरली निकाल सकें ताकि हम अपने इन्फ्लेशन को बीट कर सकें। अब दोस्तों ये अमाउंट काफी चीजों पे डिपेंड करता है। सबसे पहले तो एक विड्रॉवल अमाउंट यानी कि हमारा मंथली एक्सपेंसेस कितना है, अगर हम उसको कम से कम रखें तो दोस्तों उतना ही अच्छा होगा हमारे लिए। दूसरी चीज हमारा एक्सपेक्टेड रिटर्न्स हम कितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं और एक्चुअली हमको कितना मिलता है। तो दोस्तों अगर हमारा एक्चुअल रिटर्न्स दस से लेके बारह परसेंट तक का हमें मिलता है तो दोस्तों वो हमारा जो इन्फ्लेशन बीट करने का एम है वो अचीव हो जाएगा। दोस्तों इस एक्सेल कैलकुलेटर का डाउनलोड करने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में डाल दूंगा। इसके अलावा आप मेरे बाकी के वीडियोस भी देख सकते हो। दूसरे और एक वीडियो में मैंने आपको SIP यानी कि सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लानिंग में आपका रिटर्न्स कैसे कैलकुलेट होता है वो समझाया हुआ है एक्सेल कैलकुलेटर को यूज करके। दूसरे और एक वीडियो में आपका mutual funds में रिटर्न्स कैसे कैलकुलेट होता है SIP या फिर लमसम इन्वेस्टमेंट्स के द्वारा, वो भी मैंने आपको समझाया हुआ है। दूसरे और एक वीडियो में दोस्तों पीपीएफ यानी कि पब्लिक प्रोविडेंट फंड में आपका मंथली इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट होता है और ईयरली कंपाउंडिंग कैसे होता है वो भी मैंने आपको समझाया हुआ है। इसके अलावा दोस्तों इनकम टैक्स फाइनेंशियल ईयर 2021 और 22 के लिए आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, इसके लिए भी मैंने अलग से वीडियो निकाला हुआ है एक्सेल कैलकुलेटर को यूज करके। तो दोस्तों ये सारे वीडियोस आप देख सकते हो एक प्लेलिस्ट में, जिसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों जैसे कि हमने देखा बहुत ही आसानी से आप SWP calculator को यूज करके systematic withdrawal planning का जो कैलकुलेशन है उसे चेक कर सकते हो। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ये है कि हमें आइडेंटिफाई करना होगा कि ऐसे अच्छे mutual funds कौन से हैं जो कि कंसिस्टेंटली हमें 10 से लेकर 12% तक का एक्सपेक्टेड रिटर्न्स दे एनुअली। तो दोस्तों Best Mutual Funds के बारे में भी मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों जब हमने आइडेंटिफाई कर लिया कि कौन सा Best Mutual fund है और हमें इसमें निवेश करना है, तो दोस्तों हम दो तरीके से निवेश कर सकते हैं। अगर हमारे पास लमसम इन्वेस्टमेंट अमाउंट है तो वो पूरा का पूरा अमाउंट हम एक mutual fund में डालें और विड्रॉवल प्लान के हिसाब से SWP का कैलकुलेटर जो है उसको यूज करके अपने रिटर्न्स को कैलकुलेट करें, या फिर दोस्तों हम SIP यानी कि सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लानिंग के जरिए अपना जो लमसम इन्वेस्टमेंट है उसको डिवाइड करें और दोस्तों हर महीने एक छोटा सा अमाउंट जो है वो डालते रहें उस mutual fund में। और दोस्तों जैसे कि हमने 4% का रूल देखा, ये रूल बहुत ही इफेक्टिव होता है दोस्तों जब हम इन्फ्लेशन को बीट करना चाहते हैं। और एक बार जब हम रिटायर हो जाते हैं तो ये रिटायरमेंट का भी एक स्ट्रेटेजी है दोस्तों कि हम 4% रूल को यूज कर सकते हैं ताकि हमारा जो इन्वेस्टेड अमाउंट है वो वैसा का वैसा ही रहे और हमें जो रिटर्न्स मिलते हैं वो हम हर महीने जो है विड्रॉवल प्रोसेस की मदद से हमारा जो मंथली एक्सपेंसेस है उसको अचीव कर सकें। तो दोस्तों I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल FinCalC TV को। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को दबाना मत भूलेगा ताकि आगे आने वाली ऐसी वीडियोस आप देख सकें। फिर मिलेंगे किसी और पर्सनल फाइनेंस रिलेटेड टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए आप ये वाले वीडियोस देखो।